बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Kamil Riaz Kara और आज हम एक्सप्लोर करेंगे कराची hawksbay beach को और वहाँ की कंप्लीट अपडेट आपको देंगे Enjoyment के साथ। तो चलें सफ़र को स्टार्ट करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome to our channel. और आप सबको पता है कि हम लोग इतने दिनों से व्लॉग्स नहीं बना रहे थे क्योंकि हम घरों में कैद थे। सो आज है 14 अगस्त, आज़ादी का दिन, प्लस हमें लॉकडाउन से भी आज़ादी मिल गई है। तो आज हम आपको घुमाएंगे हॉक्स बे। ये और आप जो है वो देखिएगा। और अब जो है वो पहली बार <laughs> और हम वहाँ पर बहुत ज़्यादा डूबेंगे और मस्ती भी करेंगे।
हम hawksbay beach के टूर पर निकल चुके हैं जो कराची के साहिल पे वाक़ है। हमने कराची एक्सप्रेसवे का रास्ता इस्तेमाल किया है जो हमें बहुत फास्ट और कन्वीनियंट लग रहा था। वैसे आप गूगल मैप यूज़ कर सकते हैं अपनी मंजिल पर पहुंचने के लिए। जैसे ही हम कराची एक्सप्रेसवे से नीचे उतरेंगे, maripur road आ जाएगा। यहाँ पर बहुत सारी शॉप्स हैं जहाँ से आप कोल्ड ड्रिंक्स, चिप्स और टॉयज़ और बहुत सारे आइटम ले सकते हैं। मगर मेरी सजेशन ये है कि आप सारा सामान अपने घर के पास ही किसी शॉप से ले लें, because यहाँ पे कुछ चीज़ें थोड़ी सी एक्सपेंसिव हैं।
क्लास क्लास और बस क्लास।
हम लोग hawksbay beach पहुँच गए और यहाँ पे लोगों का बहुत ज़्यादा रश है जैसे और बेबी अभी स्कूल की क्लास है ये।
और मैं अभी स्कूल की क्लास ले रही हूँ, इसलिए मैं अभी नहीं आ सकती, सॉरी, मैं आपसे नहीं मिल सकती।
बीच पर हम लोग 14 अगस्त के दिन आए हैं, वो भी बिल्कुल सुबह सुबह, तो लोगों का रश तो अभी कम है। और यहाँ पे बहुत ही गंदगी हो रही है, तो लोगों से प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि अपने शहर को थोड़ा साफ़ रखें और जो भी चीज़ खाए पिएँ प्लीज़ शॉपर में डाल कर डस्टबिन में डाल दीजिए। और जहाँ तक पानी की बात है, पानी का उठाव बहुत ज़्यादा है और पानी बहुत गहरा है। जैसे ही आप बीच में जाते हैं पानी आपको खींचते हुए अंदर ले आने की कोशिश करता है। तो प्लीज़ अगर आप अभी hawksbay beach जाएँ तो बिल्कुल साहिल के कोने पर रहें, आगे मत जाएं। और समुद्र का पानी तो खारा होता है, मीठा तो नहीं होता, मगर इस बार पानी बहुत ज़्यादा खारा था। शायद हम अगस्त के महीने में गए शायद इस वजह से, मगर यहाँ मौसम बहुत ही सुहाना है और हल्की हल्की बारिश भी हो रही है, क्योंकि कुछ दिन पहले कराची में बहुत तेज़ बारिश हो चुकी थी, तो यहाँ पे हल्की हल्की अब बारिश हो रही है। तो चले आए अब आगे एंजॉय करते हैं। आ गए हैं देख सकते हैं आप, पानी बहुत तेज है, लेकिन मैं डरपोक नहीं हूँ, मैं क्या हूँ भाई आगे।
फ्रेंड्स, मुझे ना यहाँ बहुत मजा आ रहा है, पर ना कुछ डरपोक लोग मुझे आगे तक लेकर ही नहीं जा रहे, इस वजह से मैं यहाँ बहुत बोर हो रही हूँ।
आपको मजा आ रहा है? अरे वाह, स्टाइल जबरदस्त स्टाइल दिया है।
<laughs>
बच्चे और बड़े बहुत इंजॉय कर रहे हैं। आखिर इतने महीनों के बाद लॉकडाउन जो खुला है और लोग अपने घर से बाहर निकले हैं, तो सब लोग बहुत इंजॉय कर रहे हैं। बीच पर एंटरटेनमेंट की बहुत सारी फैसिलिटीज़ थी, जैसे कि घोड़े वाले, ऊँट वाले और चटपटी चीज़ों वाले अवेलेबल थे। अगर आपको घोड़े की सवारी करनी है तो 100 से 150 के दरमियान में आप घोड़े ऊँट की सवारी कर सकते हैं, और आप थोड़ी बार्गेनिंग करें तो वो 75-80 तक भी मान जाएंगे। आप दो इंटरव्यू दो, ये लो,
मुझे बहुत मजा आ रहा है यहाँ पर, बहुत तेज तेज पानी, मुझे बहुत मजा आ रहा है यहाँ पर, बहुत तेज पानी आ रहा है और जो वो थक भी गए हैं, खेलना भी है और आंखें भी चल रही है।
सामने देखो, सामने देखो।
मैं तो सब कुछ लेकर आई हूँ, लेकिन यहाँ पर बहुत मजा आ रहा है। बड़ी लहर।
इस वक्त दोपहर के 1 बज गए हैं और लोग बड़ी तादाद में बीच की तरफ आ रहे हैं। और यहाँ पे अब फैमिली का फील ही नहाना इतना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा तादाद में आ गए हैं। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप फैमिली के साथ आएँ तो किसी आम दिन आएँ। अगर आप किसी छुट्टी वाले दिन आ रहे हैं तो 14 अगस्त या संडे वगैरह को, तो सुबह सुबह आप आएँ ताकि आप फ्रीली वहाँ पे एंजॉय कर सकें। पानी तो यहाँ पे बहुत ही तेज़ है और भाई बहुत डेंजरस है। हम आगे थोड़ा चले गए थे, रेस्क्यू वाले यहाँ पे बिल्कुल एक्टिव है। उन्होंने बोला है कि भाई बिल्कुल भी जाने की ज़रूरत नहीं है, अपनी जगह पे रहो भाई, पानी बहुत तेज़ है। भाई मैं कुछ नहीं उठाया। अब हम चल रहे हैं, अब हमने भी कर लिया पिकनिक ओवर, तो हम चलते हैं। अल्लाह हाफिज़।
हम आए थे भंगियों वाले कपड़ों में, अब हम हो गए 40 अगस्त तो आप सब लोग हम निकल रहे तो बहुत मजा आया। तो बाय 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 बाय।
रुके रुके, मैं आपको एंड की कहानी तो बताना ही भूल गई। ये देखिए हम लोग 3 बजे निकल रहे हैं और इस वक्त लोगों ने हॉक्स बे का साइट आना शुरू किया है। उफ गॉड, कितना रश हो रहा है। मेरे ख्याल से अब इनकी पिकनिक तो 15 अगस्त को ही स्टार्ट होगी, क्योंकि ये पूरा दिन ट्रैफिक में ही गुजार देंगे। कितने प्यारे लग रहे हैं ये बच्चे, देखिए सजे हुए, झंडे लिए हुए, तैयार हुए हुए पिकनिक पे जाने के लिए। और देखिए सारा मूड खराब, ये लोग का सारा टाइम गुजर रहा है रश में, ट्रैफिक जैम में। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हम अर्ली मॉर्निंग पिकनिक पे निकल चुके थे और इस वक्त 3 बजे हम लोग वापस अपने घर की तरफ रवाना हो रहे हैं। सो प्लीज आप लोग को भी जब पिकनिक करनी हो अर्ली मॉर्निंग पे निकलिएगा। Okay bye.